नमस्कार दोस्तों एक बर फिर आप लोग का मेरी इस नई वीडियो में स्वागत है और आज की इस वीडियो में हमारे पास में एक नया पॉड़क्ट जो की आता है बोट की तरफ से और यहां अगर इसका नेम बता दू तो आप लोग देख सकते हैं बोट निर्वाना 751 बहुत ज़्यादा मीटिंग अटेंड करते हैं और आपको आपके सराउंटिंग में थोड़ी नौइज भी आती है वह नौइज कैंसिल करके आपके मीटिंग में कोई डिस्टर्बेंस ना हो तो इस तरीके के हेड़फोन आप परचेस कर सकते हैं इसके अंदर एक्टिव न करने से पहले मेरी चैनल पर अगर आप लोग नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइकन को प्रेस कर लिजे ताकि आने वाली वीडियो इसकी नोटिफिकेशन आप लोगो को मिलती रहे तो कुछ इस तरीके का बॉक्स मिल जाता है इने हेडफोन का सबसे प वो भी 33 dB तक और यहां पर टोटल प्लेबैक अगर बात करें तो 65 आर्स का यहां पर कंपनी जो है मैंशन करती है बाकि एक्चुल बैकप जो है हम चेक करेंगे उसके बाद ही पता लगेगा बड़ यहां पर 65 आर्स का कंपनी यहां पर क्लेम कर रही है और यहां पर आपको क बता दो Bluetooth प्लस AUX का भी support दिया गया है और dedicated mic मिल जाता है calling के लिए जैसे मैंने आप लोग को बताया अगर आप meeting वगेरा करते हैं जादा तो definitely आपके लिए अच्छा product हो सकता है बट उससे पहले इस वीडियो को पूरा देख लीजे क्योंकि हम इसको चेक आउट करने वाले करें यहां पर box से उपर जो MRP mention है वो है 7,990 रुपे और यह आपको around 4000 के around online मिल जाता है कुछ offers वगरा लगाएंगे तो 4000 के नीचे भी आप लोग को यह मिल जाएगा तो आप चाहें तो वहां से जाके इसको purchase कर सकते हैं इसका link में नीचे description में दे दूँगा और हम लोगों ने इसको around 3900 के around purchase किया है और actual जो prices का online हमें शो हो रहा था वो 4300 रुपी शो हो रहा था तो card लगा के हमें 3900 around हमें यह मिल गया है मैं आपको link description में दे दूँगा वहां जाके आप देख सकते हैं तो चलिए seal को open करते हैं और इसको खोलते हैं सो seal को यहाँ पर मैंने remove कर लिया है और अब मैं box को open कर रहा हूँ तो box कुछ इस तरीके से यहाँ पर यह open हो जाता है और packaging मुझे अभी तक काफी ज़्यादा अच्छी लगी है तो box को एक बार open करते हैं और check करते है box content तो box को open करते ही सामने की तरफ आपको यहाँ पर headphone layer करना है वो सारी चीजे इस पर लिखी हुई है तो आप चाहें तो इसको read कर सकते हैं headphone को मैं फिल्हाल के लिए side में करता हूं और box content में देखता हूं वैसे आप लोग को बता हूँ headphone मैंने यहाँ पर अभी उठाया है पहली बार तो मुझे काफी heavy लग रहा है मतलब actual में heavy ह और इसके अंदर देख लेते हैं और क्या क्या चीजे हमें मिलती है तो इधर देख सकते हैं एक और अच्छी चीज मुझे यहाँ पर मिले है कि आपको यहाँ पर case दिया हूँ है या चोटा सा carry bag दिया हूँ है जिसमें आप इसको रखकर कहीं भी अगर आप travel करते हैं तो आ overall packaging के मामले में में मिरको यहाँ पर कोई भी problem ने लगी है बहुत अच्छी है यहाँ पर packaging करके यहाँ पर boat ने provide किया है और यहाँ पर इसके अंदर देख लेते हैं क्या मिल जाता है इसके अंदर एक aux cable है जैसा मैंने आप लोग को बताया है यहाँ पर aux का भी support आपको देखने को मिल जाता है और एक टाइप C का यहाँ पर cable दिया गया है जिससे आप इसको charge कर पाएंगे और इसके अंदर quick charge का support है और इस वाले packet में देख लेते हैं क्या मिल जाता है तो यह user manual है और इसके और भी products की जानकारी के लिए यहाँ पर इसका पूरा catalog मिल जाता है तो इसमें जो है जितने भी इसके products आते हैं उनके बारे में आप लोग को जानकारी मिल जाएगी तो यह सारा चीज था जो box के अंदर यहाँ पर रखा हुआ मिल जाता है आ जाते हैं अपने headphone के उपर basically जो हमारा product है तो इस पर से मैं यहाँ पर remove करता हूँ यह जो wrap है और यहाँ देखिए packaging कितनी जादा कमाल की है इसके उपर दो wrap तो अलग सही है और यहाँ पर आप देखिए इसके उपर भी इन्होंने एक type से laminate कर रखा है कि कोई भी scratches वगेरा ना आए बहुत ह देख लेते हैं सामने की तरफ इधर से देखिए यहाँ पर यह left और right का यहाँ पर लिखाओ मिल जाता है और जो form है वो भी अच्छी quality का है कोई भी cheap material नहीं लग रहा है बहुत ही बढ़िया quality का use किया गया है जब इसको पहनेंगे तो मुझे लगता है बहुत जादा comfortable होने तो फहले इसका physical overview मैं आप लोग को दे देता हूं कि कौन-कौन से यहाँ पर button मिल जाते हैं तो इधर आप लोग देखेंगे power का button मिल जाता है जिससे आप on या off कर पाएंगे इसको यहाँ पर आपको एक LED light दी हुई है जो indicate करेगा जब यह on या off होगा और उसके बाद यहा यहाँ पर भी एक माइक मुझे देखने को मिल रहा है और यहाँ पर एक अलग से dedicated button दिया गया है जो कि ANC के लिए यानि active noise cancellation के लिए मैं आप लोग को नजदीक से दिखाता हूं तो यहाँ पर यह आपको additional मिलता है active noise cancellation का support जो की काफी जादा काम में आने वाला है अगर आप लोग जादा calling या फिर meeting के लिए एक headphone को purchase करने का सोचते हैं उसके बाद मैं आप लोग को दिखाऊं तो यहाँ पर भी बोट की branding मिल जाती है और दोनों साइड इस साइड भी आपको बोट की branding दी गई है और नीचे की साइड से बात करो तो इधर आपको type C का port दिया गया ज उसके बगल में यहाँ पर भी एक microphone मुझे दिख रहा है और यह पता नहीं यह भी microphone है इतने सारे मुझे mic यहाँ पर देखने को मिल रहे है तो हो सकता है एक mic आपकी जो voice है उसको दूसरे end तक पहुचाएगी और दूसरा जो है वो काम आएगा background की noise को cancel करने में तो काफी अ quality यहाँ पर यूज किया है बहुत बढ़िया material यहाँ पर यूज किया गया है और यहाँ पर भी आपको board की branding मिलती है और इसी के उपर भी यहाँ पर laminate यहाँ पर इन्होंने किया हुआ है इधर देखेंगे तो यह फोम मिल जाता है तो अगर आपको कुछ sweat वगर आता है त करती है पेरिंग मोड में आ गया है तो चेक कर लेते हैं इसका नेम जो है हमें यहाँ पर शो कर देगा फोन में तो यहाँ आप लोगों से मिलता हूँ सो दोस्तों इसकी मैंने सारी टेस्टिंग कर लिया इस वाले हेड़फोन की और अब मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूँ सबसे पहले आप लोगों को बता दू यहाँ पर बुडूतूत कनेक्टिविटी जो है मुझे बहुत जादा अच्छी लगी है अब बात करता हूँ मैं इसके साउंड क्वालिटी की तो यहां पर मैंने अलग अलग तरीके के सांग सुने जहां पर मैंने नॉर्मल सांग भी सुने कुछ बास बुस्टेट सांग भी सुने जहां पर बेस ज्यादा था तो bass वाले songs जब मैंने सुने और यहाँ पर मैंने उनको experience किया तो actually में जो vocals है बहुत जादा clear है full volume पे भी आपको एकदम crisp and clear sound सुनने को मिल जाता है इस वाले headphone से आपको उसमें कोई भी problem नहीं आईगी bass भी बहुत ही अच्छा लगा है मुझे बट एक चीज मेरे को थोड़ा सा लगा है कि यहाँ पर full volume के बाद भी थोड़ी सी कम loudness मुझे लगी है और जादा loud और जैसे other headphones को मैंने यहाँ पर unbox किया है तो वहाँ पर जो sound होता है बहुत जादा loud देखने को मिलता है तो उतना loud यहाँ पर नहीं है बट मैं बोलूँगा जितना full volume पर loud है उससे जादा वैसे भी सुनना नीची है तो यहाँ पर काफी जादा comfortable रहता है full volume करने के बाद भी अगर आप सुनते हैं तो आपको एक अच्छा experience सुनने में मिलेगा तो sound quality के लिए अगर आप लोग songs वगरा सुनना पसंद करते हैं तो definitely आप इसको consider कर सकते हैं काफी जादा अच्छा है अब आता हूँ मैं इसके main part पर जहाँ पर इसको मैंने test किया है calling के लिए तो मैंने इसको whatsapp call पे, normal call पे, सब पे यहाँ पर test किया है और with ANC और without ANC दोनों तरीके से test किया है तो पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ without ANC में जब आप इससे calling करेंगे तो आपकी mic की quality तो बहुत बहतर है सामने वाले को person को पता भी ने लगता है सराउन में भी अगर को sound है आप वहाँ पर calling कर रहे हैं तो आपके mic से जो receiver end पर आपकी voice जाती है बहुत ही clear जाती है मैंने अलग-अलग environment में test किया है अपने room में test किया है अपने balcony में जाके test किया है बट जो call quality निकल के आई है बहुत जादा कमाल की निकल के आई है और जब मैंने ANC को enable किया है आप लोगों को बता दू इतना अच्छे से यहां पर active noise cancellation काम कर रहा था कि मुझे जो है अपने surround के जितनी भी sound थी कुछ भी यहां पर सुनाई नहीं दे रहा था एकदम air packed हो गयते मेरे ears और यहां तक कि in fact मैं जो बोल रहा हूं मेरे को अपनी voice भी नहीं आ रही थी मतलब जो सामने वाला receiver है सिर्फ और सिर्फ मैं उसको सुन पा रहा था तो active noise cancellation जो है मैं बोलूँगा definitely बहुत अच्छे से इसमें काम किया है मैंने इसको test किया मुझे बहुत जादा बढ़िया लगा है बाकी इसके जो यहां पर मैंने आप लोगों बताया है इसके mic के quality है वह बहुत जादा अच्छी है बट वो मैं आप लोगों यहां पर एक बार test करके बता भी देता हूं आप लोगों मैं दिखाता हूं यहाँ पर जो इसकी मीक की क्वालिटिय कैसी ही मिल जाती है मैं अपने वीडियो को अभी जो मेरी वॉइस सद्लिजान के तर् WEADS सुन रहे है वो अभी इस माइक के तो इस तरीके की आवाज आ रही है तो अब मैं जो है इसको shift करूँगा अपने इस वाले headphone से pair करके इसकी आवाज quality आप लोगो दिखाऊंगा कि इसकी mic के थूरू कैसी यहाँ पर आवाज आ जाती है अब जो आप sound सुन रहे हैं वो मेरे headphones के थूरू आ रही है आप लोगो आप लोगो बताईए कि actual में आपको कैसी sound quality इसकी सुनने को मिल रही है अब जो भी कुछ मैं बोल रहा हूँ इसके mic से यहाँ पर record हो रहा है और मुझे उमीद है कि आप लोगो मेरे sound जो है अच्छी तरीके सहारी होगी आप इसके थूरू judge कर सकते हैं कि actual में इसका mic जो है किस तरीके से perform करता है So overall मैं अपने opinion के बात करूँ तो यहाँ पर जो build quality मिलती है सबसे पहले मैं आप लोगो को बता दू काफी जादा कमाल के build quality दी गई है काफी अच्छा material यूज़ किया गया है जैसा मैं आप लोगो बताया और इसके अंदर आप लोग देखेंगे यहाँ पर metal का भी यूज़ किया गया है तो durability काफी ज़्यादा अच्छी रहने वाली है long term में आप जब इसको use करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया लगेगा और मैंने इसको काफी देर तक जो है इसमें song सुनके देखा है लगा कर मैंने काफी देर से इसको पहना हुआ था यहाँ पर पस सुनते हैं मैंने यहां पर गाने सुने तो यहां पर कानो में मेरे दर्द नहीं हुआ काफी अच्छा सा शाती है और dedicated or dedicated एक headphone search कर रहे हैं जिसके अंदर सारी चीज़े बढ़िया मिल जा है हला कि इसका price point थोड़ा सा जादा रहता है 4000 के round चला जाता है बट जो कम price के headphones आते हैं जो की 2200, 2300 या फिर 3000 के round रहते हैं तो उसके मुकाबले actually में यहाँ पर चीज़े अच्छे मिल जाती है build quality से लेकर overall performance बहुत जादा बहतर मिल जाती है तो मैं आप लोग को बोलूँगा अगर आपका budget इतना है एक से 2000 रुपे बढ़ा कर अगर आप लोग इस budget segment में आ सकते हैं definitely यह वाला product आप consider कर सकते हैं इसका link भी मैं नीचे description में दे दूँगा आप लोग वहाँ से जाके इसको purchase कर पाएंगे तो दोस्तों यही था इसका unboxing और review मुझे उमीद है यह वाले headphones और यह वीडियो आप लोग को पसंद आए यह वीडियो पसंद आएगे तो वीडियो को like करना है चैनल को subscribe कर देना है ताकि आने वाली वीडियो के लिए आप लोग को notification मिलती रहे तो मिलेंगे अपनी नई वीडियो में तब तक के लिए बाबाई